जय हिमालय, जय भारत। HIMALAYILOG यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और मैं हूं जर्नलिस्ट Dr. Harish Chandar Lakhera. हिमाचल प्रदेश सेब उत्पादन के मामले में अग्रणी पंक्ति में शामिल है, पर यह कैसे संभव हुआ? यह एक अमेरिकी के कारण हुआ था, जो कि भारत में ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए आया था, परंतु खुद हिंदू बन गया। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में भी उसने हिस्सा लिया, जेल भी गया और हिमाचल प्रदेश को एक ऐसी चीज दे गया जिससे वहां के लोगों का जीवन धन धान्य से पूर्ण हो गया। काश ऐसा ही एक व्यक्ति उत्तराखंड को भी मिल जाता। जी हां, वह व्यक्ति थे अमेरिकी सैमुअल स्टोक्स, जिन्हें हिमाचल का एप्पल मैन भी कहा जाता है। बीस वर्षीय सैमुअल जब फिलाडेल्फिया से अपना घर छोड़कर भारत के लिए रवाना हुए तो उनके माता-पिता को आशा थी कि वे एक दो साल में घर लौट आएंगे, परंतु ऐसा नहीं हुआ। सैमुअल ने भारत में ही अपना ठिकाना बना दिया था, वे भारत के ही होकर रह गए। सैमुअल ने महात्मा गांधी के साथ मिलकर स्वतंत्रता आंदोलन में हिस्सा लिया और असहयोग आंदोलन में भी वे सक्रियता से शामिल हुए थे। उन्हें लाहौर जेल में देशद्रोह के आरोप में छह महीने की सजा हुई थी, परंतु उन्होंने जमानत लेने से इनकार कर दिया था। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में जेल जाने वाले सैमुअल एकमात्र अमेरिकी नागरिक थे। उन्होंने अपने माता-पिता की इच्छा के विरुद्ध जाकर भारत आने का फैसला किया था। इस कारण उन्होंने अपनी शिक्षा भी पूरी नहीं की थी। यहाँ तक कि उन्होंने अपने पिता की company Stokes and Paris machine company में काम करने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई थी। एक अमीर परिवार का बेटा भारत में आकर कुष्ठ रोगियों की सेवा करने लग गया था। सैमुअल की पोती आशा शर्मा ने उन्नीस सौ निन्यानवे में उनकी जीवनी पर एक पुस्तक लिखी थी, जिसका शीर्षक था An American in Gandhi's India the biography. इस पुस्तक के अनुसार अमेरिका के फिलाडेल्फिया में एक प्रतिष्ठित परिवार से उनका संबंध था। सत्यानंद उनका भारतीय नाम था। सत्यानंद का जन्म सैमुअल इवान स्टोक्स जूनियर के रूप में हुआ था। जब वे मात्र बीस वर्ष के थे तब उन्होंने भारत में एक कोढ़ी कॉलोनी में मिशनरी के रूप में काम करने के लिए अपने परिवार की संपत्ति छोड़ने का फैसला किया। उन्नीस सौ चार में स्टोक्स यानी सैमुअल इवान स्टोक्स भारत आए और हिमालय की तलहटी में एक कोढ़ी कॉलोनी में काम करने लग गए। प्रारंभ में उनका इरादा उस पूरी आबादी को ईसाई धर्म में परिवर्तित करने का था। एक पत्र जो कि उनकी मां ने उन्हें लिखा था, आशा शर्मा के अनुसार उस पत्र में उन्होंने लिखा था, मेरे दादाजी की मां ने उन्हें पत्र लिखकर पूछा था कि क्या किसी अजनबी के लिए छोटे बच्चों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करना सही है। इससे उन्हें हिंदू धर्म के बारे में और अधिक जानने के लिए प्रेरित किया था। उनका मानना था कि उन्हें पता होना चाहिए कि वह क्या था जो लोगों को हार मानने के लिए कह रहे थे, यह जानते हुए भी कि उन्हें स्वयं उनके दर्शन से प्यार हो जाएगा। यही सैमुअल इवान स्टोक्स जूनियर भारत में सत्यानंद स्टोक्स बन गए थे। सैमुअल उन्नीस सौ चार में मात्र बीस साल की उम्र में भारत आए थे। तब हिमाचल में कुष्ठ रोगियों की एक कॉलोनी थी जिसे डॉक्टर कार्लटन और उनकी पत्नी ने बनाया था। सैमुअल ने वहां भीषण गर्मी में कुछ कुष्ठ रोगियों की जी जान से सेवा की और जब सैमुअल सेवा करते करते थक गए तो डॉक्टर कार्लटन ने उनकी सेवा भक्ति से खुश होकर उनके लिए कोटगढ़ में छुट्टियां मनाने की व्यवस्था कर दी थी, जिससे वह कुछ दिन वहां आराम कर सके। कोटगढ़ पहाड़ियों से घिरा स्टेशन था। वहां मोटर से आना जाना बिल्कुल संभव नहीं था। इससे सैमुअल को बयासी किलोमीटर दूर कोटगढ़ की दुर्गम यात्रा में पैदल ही जाना पड़ा। वहां जाकर उनको धर्म के नए अनुभव मिले, जिससे उनके विचारों में क्रांतिकारी परिवर्तन होने लगा। सैमुअल ने खादी पहनी, एक भारतीय महिला से शादी की, संस्कृत सीखी, वे हिंदू बने और एक स्कूल की स्थापना की और हिमाचल प्रदेश में सेब लगाए। सैमुअल इवान स्टोक्स उर्फ सत्यानंद स्टोक्स ने हिमाचल को भारत का सेब उत्पादक राज्य बना दिया। उन्नीस सौ पंद्रह में अमेरिका की यात्रा के दौरान सैमुअल ने सेब की लाल स्वादिष्ट किस्म के कुछ पौधे खरीदे और उन्हें उन्नीस सौ सोलह की सर्दियों में थानेदार में लगाया, यानी जो उनका इलाका था कोटगढ़ क्षेत्र। सैमुअल का जन्म सोलह अगस्त अठारह सौ बयासी में अमेरिका के फिलाडेल्फिया में हुआ था। अमीर बाप के ऐसे बेटे जिन्होंने अपना सारा जीवन मानवता की सेवा में लगा दिया था। SamuelStokes उन्नीस सौ सोलह में फिलाडेल्फिया से भारत में सेब के पौधे की पहली पौध लाए थे। अगले वर्ष तीस से अधिक विभिन्न किस्मों के साथ प्रयोग करते हुए अंततः रेड डिलीशियस प्रजाति पर निर्णय उन्होंने किया था कि इसे लगाया जाए। इसके बाद उन्होंने उन ग्रामीणों के बीच पौधे बांटने का फैसला किया। हालांकि लोगों ने उन्हें यह कहते हुए अस्वीकार कर दिया था कि वे ऐसी चीज़ के लिए अपनी खाद्य फसल नहीं उखाड़ सकते जो सात साल तक कोई उपज नहीं देगी। यह उनके लिए कठिन लड़ाई थी। अंततः लोग उनकी बात मान गए और हिमाचल के लिए एक आर्थिक क्रांति बढ़कर वे आए थे।
सदानंद स्टोक्स ने उन बच्चों के लिए भी एक स्कूल बनाया था जो फीस के बदले उनके बगीचों में काम करते थे। सैमुअल ने उन्नीस सौ चौदह में अंतिम बार अमेरिका की यात्रा की थी। वे अपनी पत्नी के साथ वहां गए थे, लेकिन उसके बाद वे फिर कभी अमेरिका नहीं गए। उनके परिवार की जड़ें अब भी हिमाचल प्रदेश के कोटगढ़ में हैं, जहां सैमुअल यानी सदानंद ने सेब क्रांति शुरू की थी। सैमुअल की उन्नीस सौ छियालीस में मृत्यु हो गई और उनका अंतिम संस्कार उन्हीं पहाड़ियों में किया गया था जिनसे उन्हें प्यार था। उनकी पुत्रवधू विद्या स्टोक्स प्रदेश कांग्रेस में मंत्री भी रही, प्रदेश अध्यक्ष भी रही। अपने तैंतालीस साल के राजनीतिक करियर में विद्या स्टोक्स ने तब तक दस विधानसभा चुनाव जीते थे। उन्होंने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत उन्नीस सौ चौहत्तर में बतौर कांग्रेस प्रत्याशी के तौर पर की थी। उन्होंने अपने पति लालचंद स्टोक्स के निधन के बाद पहली बार ठियोग विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़कर किया था। वे मुख्यमंत्री भी बनने की दावेदार थी, लेकिन वीरभद्र सिंह के सामने वे उस पद तक नहीं पहुंच पाई। इस तरह हिमाचल में दो हज़ार सोलह में सेब के उत्पादन के या खेती के सौ साल पूरे हो गए। हिमाचल में सेब उत्पादन के जनक सत्यानंद स्टोक्स की कर्मभूमि कोटगढ़ के थानाधार में सेब शताब्दी समारोह भी मनाया गया था। सेब की तीन किस्मों रेड, रॉयल व गोल्ड डिलीशियस से इसकी शुरुआत हुई थी और इसके सौ साल बाद अब नब्बे से ज़्यादा किस्मों की सेब प्रजातियों की वहाँ पे खेती होती है। आज हिमाचल में सेब की खेती का रकबा उन्नीस सौ पचास इक्यावन में चार सौ हेक्टेयर से था, जो कि अब बढ़कर दो हज़ार इक्कीस बाईस में एक लाख पंद्रह हजार सोलह हेक्टेयर हो गया। हिमाचल में करीब दस लाख परिवार खेती से जुड़े हैं। इनमें से दो लाख परिवार ऐसे हैं जो सेब की खेती करते हैं। प्रदेश की जी डी पी में इसका लगभग तेरह चौदह प्रतिशत का योगदान रहता है। हिमाचल के कुल फल उत्पादन में सेब का हिस्सा पचासी प्रतिशत है। सेब की फसल भी राज्य की जो फलों की खेती है उसके तहत कुल भूमि का लगभग आधा हिस्सा है, यानी आधे भूमि में जो फसल होती है फलों की उसमें सेब का हिस्सा है। और इसका श्रेय सैमुअल इवान स्टोक्स जूनियर उर्फ सदानंद स्टोक्स को जाता है, जिनके प्रयासों से हिमाचल प्रदेश सेब उत्पादन में भारत नहीं विश्व में अग्रणी स्थान रखता है। परंतु हिमाचल का पड़ोसी राज्य उत्तराखंड कहाँ है, सोचिएगा कभी।
मिलता हूँ जल्दी इस तरह की गाथाओं के साथ आपके पास आऊँगा जल्दी ही। तब तक जय हिमालय, जय भारत।
हिमालय पे पेड़ हो तो गीत गाएंगी नदियाँ, गीत गाएंगी नदियाँ। पेड़ों पे चिड़िया है तो गीत गाएंगी नदियाँ, पेड़ों पे चिड़िया है तो गीत गाएंगी नदियाँ। माँ की लोरी जैसे होते हैं नदियों के गीत।